अमेठी में आपने Smriti Irani को उतारा है, राहुल गांधी वायनाड को में चुनाव भी लड़ रहे हैं, जिस पर प्रधानमंत्री मोदी ने भी बड़ी टिप्पणी करी। क्या कहना चाहते हैं अमेठी में, क्या आपको इस बारी लगता है कि Smriti Irani सवाल
Smriti Irani जी निश्चित रूप से चुनाव जीतेगी। मैं गया, वहां गया था और जिस प्रकार का माहौल मैंने देखा है, अमेठी की जनता इस बार नरेंद्र मोदी जी के पक्ष में लामबंद दिखाई पड़ती है।
पर राहुल गांधी की नागरिकता को लेकर कंट्रोवर्सी हुई, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने कंप्लेंट करी, उसके बाद बीजेपी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करी, क्या कहना चाहते हैं आप इस पे?
नहीं, उन्होंने स्पष्टता करनी चाहिए कि वो कभी भी ब्रिटिश नागरिक थे या नहीं थे।
उन्होंने बोला कि 2003 का उन्होंने एक पेपर निकाला, उन्होंने बोला कि
अरे भैया, मेरा एकदम सीधा सटीक सवाल है, कांग्रेस पार्टी और राहुल गांधी ने इतनी स्पष्टता करनी चाहिए कि वो कभी भी ब्रिटिश नागरिक बने थे या नहीं बने थे।
पर बीजेपी के लिए राहुल की नागरिकता मुद्दा है,
महत्वपूर्ण मुद्दा है, इतनी बड़ी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष अगर ब्रिटिश नागरिक है तो उन्होंने जनता के सामने सार्वजनिक करना चाहिए।
पर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट ने कंप्लेंट करी थी, उस पर उनको क्लीन चिट मिल गई।
क्लीन चिट नहीं मिला है, अभी कैंडिडेचर उनका मान्य हुआ है।
जी, तो क्या बीजेपी इसको अब जो कि दो राउंड के चुनाव बचे बचे हैं उसमें मुद्दा बनाएगी?
नहीं नहीं, मैं तो कहा ना अभी कि कांग्रेस पार्टी ने स्पष्टता करनी चाहिए कि वो कभी भी ब्रिटिश नागरिक थे या नहीं थे।
बीजेपी ने सवाल पूछा वो लुटियंस वाले हैं या लंदन वाले हैं?
चलिए भैया, कांग्रेस पार्टी ने स्पष्टता करनी चाहिए कि इनके नेता कभी भी ब्रिटिश नागरिक थे या नहीं थे।
मैं बंगाल के ऊपर आता हूं। बंगाल भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बहुत बड़ा मैप है इस 2019 के चुनाव के लिए, क्योंकि बीजेपी को लग रहा है, जैसे आपने भी कई इंटरव्यूज़ में अपनी बात बोली और इससे पहले एक मेरे साथ भी इंटरव्यू आपने किया था, उसमें भी बोला था कि बंगाल के अंदर बीजेपी की सीटें 20 से ज़्यादा तकरीबन तकरीबन 23 होगी। क्यों आपको लगता है ऐसा?
देखिए, बंगाल के अंदर लोकतंत्र का गला घोटा गया है। बंगाल की संस्कृति परंपरा को वोट बैंक की पॉलिटिक्स के कारण नष्ट किया जा रहा है और बंगाल के अंदर रैम्पेंट करप्शन चल रहा है। सारी चीजों में इनके गुंडे टैक्स वसूल कर रहे हैं।
वहां पर एक बड़ा व्यू ये भी आ रहा है कि सेंट्रल एजेंसीज लगी ज़रूर हुई हैं, लेकिन बीजेपी के लोगों को वोट नहीं डालने दिया जा रहा है। तो क्या आपको लगता नहीं है इससे जो आपका नंबर,
अब मुझे लगता है कि ये ममता दीदी के कंट्रोल के बाहर का मामला है। वहाँ बंगाल की जनता ने तय कर दिया है कि कितना भी प्रताड़ना हो, इस बार दीदी को बदलने के लिए वो वोट करेंगे।
तो हम बंगाल की बात करें, Amit Shah जी, बंगाल।